सेबी के कारियों में पहला कारे जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था सनरशात्मक कारे यानि इसे इंगलिश में हम कहते हैं प्रोटेक्टिव फंक्शन जैसे कि यह शब्द से ही सपष्ट है इस अर्थ कि अपने निवेशकों को जो होने वाली धोका दड़ी से बचाने की कोशिश करता है जिससे कि निवेश जो निवेशक होते हैं वह खुशी से निवेश कर से क्योंकि वह अपने आपको सुरक्षित महसूस करें निवेश करते से में आईए कुछ पॉइंट्स के तुरू इसको समझते हैं कि किस तरीके से अपने प्रोटेक्टिव फंक्शन में क्या-क्या चीज़ों को आड़ करती है जैसे कि मैंने आपको बताया कि यह धोका दड़ी से अपने निवेशकों को बचाने की क बाते जो बाहर नहीं आने चाहिए उस तरह की ट्रेडिंग को रोकने की कोशिश करती है क्योंकि अगर गोपनी बाते बाहर आती हैं तो क्या होगा ट्रेडिंग में जो लोग है इन अफसर का फाइदा उठा सकते हैं क्योंकि उनको अंदर की बात पता चल गए कि मार्केट अब इस शेर का क्या होने वाला है या इस कंपनी की आर्थिक सिती क्या है तो वो इससे अंदाजा लगा लेते हैं कि उसके अंश अब किस रेड पे बिख सकते हैं या उनका मूल क्या हो सकता है तो जिस वज़े से क्या होता है कि जो बाकी निवेशक हैं जो अलग से नहीं कर पाते और जो लाब उनको मिलना चाहिए वो लाब उनको नहीं मिलता है तो इंटरनल ट्रेडिंग को भी रोकती है उसके अलावा जो प्रतिभूतियों में व्यवहार संबंजित जो शिक्षा होती है एजुकेशन प्रोवाइट की जाती है उस तरह की शिक्षा भी प् पारा गाइडलाइन जारी की गई है उसी के अंदर की जाएंगे इसके अलावा क्या होती है मतलब अगर हम संरक्षा नात्मा कारे या प्रोटक्टिव फंक्शन में देखें तो इन और टोटल निवहिशकों को सुरक्षा प्रदान करने से हैं कि वह जब निवेश कर रहे है तो पूरी तरह उनका निवेश सुरक्षित हो और जो लाब उनको मिलना चाहिए वो लाब उनको प्रॉपर मिल सके हैं अब पहरा फंक्शन हमने समझ लिया हम आते हैं दूसरे फंक्शन की ओर जो की है संचालन संबंदी यानि रेगुलेटरी फंक्शन जैसे की शब्द से स पश्ट है कि यहां पर क्या होता है रेजिस्ट्रेशन और संचालन की चीज़ें होंगी अब रेजिस्ट्रेशन किन किन का हो सकता है रेजिस्ट्रेशन दलाल उपतलाल मर्चनटाइज बैंक इन सही चीज़ों का होता है इसके लावा क्रडिट रेटिंग कंपनी का वेंचर स्कीम चलाते हैं जैसे कि mutual funds उनका भी registration इसमें किया जाता है और जो शेर बाजार है तथा mediators जो मध्यस्त इन में काम करते हैं उनका audit किया जाता है साथ ही साथ जो दो company मिलकर जब एक नई company का निर्मान करते हैं और उनके shares या जब भी market में उनकी securities लाते हैं क्राय विक्राय करने के लिए ट्रेडिंग करने के लिए तो उन company के जितनी भी details है या data है उनको properly चेक किया जाता है तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो सेबी है अपने regulatory function को इन बिंदूों के माध्यम से पूरा करती है इसके बाद हम अगले function की ओर चलते हैं जो कि है development function development function यानि विकास समन्धी कार्य इसमें क्या होगा उन सभी कार्यों को सम्मिलित किया जाएगा जिससे की निवेश्कों न केवल न को का साथी मद्यस तो आ सकते हैं जह ब्रोकर्स आते हैं यह यहां किया करते हैं उनको प्रशिक्षिंट देते हैं और लोच शील्ड रिष्टिकोन अपना कर पुंजी बाजार का विकास करते हैं शोधकारे करवाते हैं इसके अरावा स्व जो शासी संगठन होते हैं ठीक है उनको प्रोधसाहित करते हैं और विदेशी संस्थागत निवेशकों का पंजीयन करते हैं तो बचो इस त सेवी का चोटा स्व अग्नाइसेशनल स्ट्रक्टिर जानते हैं pojaw सेवी के छोते से और संगठनात्मक धांचे के बारे में छोटी सी चर्चा करते हैं कि होता क्या है अगरम सेवी को देखें तो सेवी जो है वो पान्च फच्छनल एरियास में डिवाइड होता है और सभी की डिरेक्टर्स अलग-अलग होते हैं इन में दो डिविजन होते हैं जो प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट के बेसिस पर डिवाइड होते हैं और जो ये समीतियां होती हैं जो दो समीतियां मैंने आपको बताई प्राइमरी मार्केट और secondary market के basis पे बनती हैं ये जो समीतियां होती हैं उन में कौन-कौन से लोग होते हैं जो market के players होते हैं और SEBI द्वारा जो मानिता प्रापत जो investment organization होते हैं वो होते हैं अब यह जो समीतियां होती हैं वो क्या करती हैं वो केवल परामर्ष दे सकती है सेवी को ठीक है कि क्या कारे करना है लेकिन इसके अलावा वह उस पर दबाव नहीं डाल सकती और एक और सुचना में आपको देना जाओंगी आपके जनरल नालेज के लिए कि जो सेवी की चैमेन है उनका नाम है सर अजय त्यागी अब सेवी को हमने जान लिया और उसके और अगनाइजिशनल स्ट्रक्चर को जान लिया उनके चेमन को जान लिया उसके साथ सथ उनके फंक्शन को जान लिया आईए अब हम कुछ टर्मिनोलोजी को जानते हैं जो कि शेर बाज़ार में यूज की जाती हैं देखिए बच्चो यह जो टर्मिनोलोजी हैं यह आपने एक जगह सुनी भी होंगी अभी रीसेंटली एक मूवी आपने देखी होगी अगर जो कि है स्कैम 1992 हरशत महता स्टोरी इसमें अगर आप इस मूवी को देखते हैं तो इस मूवी में इस चाप्टर से रिलेटेड कई ऐसे आपको एक-एक करके समझाओंगी आएब हम इन शब्द वल्यों की और चलते हैं यह टर्मिनोलोजी है यह तेजड़िया स्ट्वादी यारी पॉजिटिव लोग होते हैं यह लोग हमेशा क्या सूचते कि मार्कैट उपर जाएगा मार्केट उपर जाने की संभावना को हमेशा मानते हैं और मार्केट उपर जाएगा तो ये लाब कमाएंगे इस तरह का इनका विचार होता है ठीक है ये पॉजिटिव लोग होते हैं अगर हम मंदडिया यानि बेर्स की बात करें तो ये ठीक तेजडिया के विपरीथ होते हैं ये शेर में मंदी आने के बारे में विचार करते हैं और मंदी के द्वारा ही लाब आर्जिन करने का विचार करते हैं अब ये बदला या कंटेंगो क्या होता है जब तेजडिया द्वारा तेजडिया के कौन होते हैं जो transition होना चाहिए जो trading होनी थी उसकी date को रोकने के लिए जो ब्याज देते हैं उससे क्या करते हैं बदला या कंटेंगो करते हैं उल्टा बदला यानी back wedding इसके ठीक वीपरीत होता है यहाँ पे जो मंदडिया लोग होते हैं उनके विचार जब नहीं मिलते हैं उन्होंने जो सोचा था या assumption किया था अगर वो ठीक से प्रॉपर नहीं हो पाता तो वो लोग करते हैं वो लोग ब्याज देते हैं कि date रुक जाए जहां पर ट्रेडिंग होने वेदी वो डेट या तो रुक जाए या extend हो जाए तो वहाँ पे जब यह लोग ब्याज देते हैं तब उसे हम कहते हैं उल्टा बदला इसके बाद बात आती है मंदड़िया बाजार यहां पर क्या होते हैं सब प्रॉपरली यह सोचते हैं कि जो चीजें हैं हमेशा नेगिटिव साइड में हो मतलब मंदी का महल रहे मंदी का महल रहे मतलब यह जो क्या करते हैं शेर्स को क्या कर लेते ह है कम रेट में खरीद लेते हैं अब इनके भाव बढ़ जाते हैं बढ़ने पर क्या करते हैं यह बेच देते हैं यहां पर जैसे ही मंदी का माहौल आता है उन शेर्स को खरीद लेते हैं क्योंकि कम रेट में शेर्स मिले या सेक्यूरिटी मिली और उनको दिख रहा है इन फ्यूचर यह की जो मार्केट है वो उठेगा तो उनको तब बेज दिया जाएगा तो मंदड़िया महल क्या होता है कि शेर्स को मंदिकाल में उनका ट्रेडिंग करना ठीक है अब बात कर रहे हैं बोली मूल की यह नि बिड़ प्राइस की जब प्रतिभूतियों पर उनके मूल को बढ़ा कर लाप प्राप्त करने या घटा कर लाप प्राप्त करने की बारी आती है तो उसे बिड़ प्राइस कहते हैं फिर बात आती है ब्लू चिप अंश की जब यहां बड़ी कंपनियों की अंश की बात करते हैं तो उसे ब्लू चिप अंश कहते हैं अंश जानी बोर्स स्टॉक एक्सचेंज को बोर्स कहते हैं दलाल ब्रोकर यह लोग वो होते हैं जो कि इसका पार्ट नहीं होते हुए भी क्या करते हैं अब जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको क्या करा के देते हैं प्रतिभूतियों में विवहार करवा करके द गई हैं उसे समय के बाद खरीदना है या नहीं खरीदना है उसका डिसिजन लिया जाएगा तो वहाँ पे होता है कॉल उप्शन उसी के वीप्रीत होता है विरिक्रे विकल्प या पुट उप्शन फिर आगे बाद आती है रोके रखना या कॉर्णरिंग की जब किसी बूतियों को कोई एक व्यक्ति या बहुत सरे रोकों द्वारा उसके निवेश को रोका जाता है या उसके विक्रे को रोका जाता है तो वहाँ पर बात आती है रोके रखना या कॉर्णरिंग की फिर आता है संशोधन यानि करेक्शन मान लिजे बाजार में किसका समय चल र उसके बाद बाद आती है पेपर रही तिज आपने डीमाट सुना अकाउंट का जो उत्की उत्पत्ती हुई है वह दीमेटरलाइसेशन से ही हुई है क्योंकि पहले क्या होते थे शेर्ज या सेक्योरिटी जब भी कोई खरेते थे वह पेपर में होते थे और उस समय क्या होता तो उनकी समपत्ती का हास होता था या उन्होंने जो इन्वेस्टिमेंट किया है निवेश किया है उसका हास होता था तब उस थिती से बचने के लिए सारी चीज़े जब आनलाइन हो गई तब वहाँ पेपर रही तिया यह दिमेटरलाइसेशिंड वर्ट सामने आया उसके बाद आता है यूरो बॉर्ण यूरो बॉर्ट क्या होता है देश से बाहर जब रहना जाता है तो वहाँ पेपर इस्टान किया इह नें पहले आपको बताए है कि जो चीजें गोपनीये हैं उनको बाहर ना लाना और अगर वो जाना के हैं या कुछ लोगों के जानकारी में आ गया और उस वज़ासे वो ट्रेदिंग कर रहेے हैं तो वो अंत्रिक क्रeII पर याता है पर तो आते हैं संस्थागत विनियोगता कि संस्थागत विनियोगता में वो सारी锅र आती है इसे इंश् tailored कंपनीय या म्यूचल फेंड्स ये सारी कंपनीया आतdog डिंग ट्रेडिंग के लिएंग दिया समय नष्धारित किया इसके पहले या उसके बाद जो trading की जाती है उसे curve trading कहते है लेंब डग क्या होता है जब मंदड़ियों को अपने कहे गए बात जी या मंदड़ियों ने कोई सऻदा तै किया है उस सअधय को पूरा करने में उस तरह trade करने में उन्हें समझसे आती है है तो वहां पे लेम डखसती उतपन होती है उसके बाद आती है बाद से किसेए ओंभय ऐसा लोह वहनु पे क्या होता है यह एर खश्यानिव चैनल चैनल सैलिंग के इन फ्यूचर जो होगा वह मंदी की स्थिती में आएगा और कम भाव पर बिग जाएगा अगर ऐसी स्थिती नहीं उत्पन होती तो जुन्हों ने इस प्रकार की ट्रेडिंग की हैं उन्हें काफी नुकसान का सामना करना पड़ता है और इसके बाद आता है सटे बाद स्पेक बेबाज यह लोग नए जो इशू जाते हैं उनके लिए अप्लिकेशन देते हैं और उससे ज्यादा वह उस पर कुछ खर्च नहीं करते तो बचो यह जो कुछ ऐसे टर्मिनलोजी थी जो की आपको यूज की जाती है या आप सुन सकते हैं शेर बाजार में कि लोग इस तर तरीके से जो हमारा वित्य बाजार चाप्टर है वो समाप्त होता है आशा है आपको यह चाप्टर अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और आपको यह चाप्टर इंट्रेस्टिंग लगा होगा